में क्या कहा गया है कि a line intersects y axis and x axis at point P and Q. ठीक है भाई, लेकिन लाइन जाती कहाँ से? उसके पास एक क्लू हमारे पास है टू कॉमा माइनस फाइव से होके जाती है। तो टू एक्स पे टू हो गया आपका, तो एक्स पे आप चलोगे ये टू यूनिट और वाई के अलोंग चलोगे माइनस फाइव यूनिट, तो आप यहाँ पे आ गए है ना। तो ये पॉइंट आपका हो गया two comma minus five, two comma minus five. जो लाइन है आपकी वो लाइन यहीं से होके जाती है, ठीक है। तो लाइन हम लोग ड्रॉ कर देते हैं, एक लाइन ड्रॉ, और इसका मिड पॉइंट होना चाहिए, ठीक है। तो अब मिड पॉइंट तो बड़ा, आप थोड़ा सा क्वालिटेटिवली अगर इस चीज़ को इम्प्रोवाइज करो तो थोड़ा बनाना डिफिकल्ट हो जाएगा, ठीक है। हम ऐसे ही बना दे रहे हैं रफ, आप समझ लीजिए कि ये कहीं आपका मिड पॉइंट होगा इसका, हमें नहीं पता ये कहाँ है ना। तो हमने कहा कि ये सपोज, अ, ये एक्स एक्सिस से पी पॉइंट पे मीट करती है और वाई एक्सिस से क्यू पॉइंट पे मीट करती है। कहा है ना कि एक्सिस से वो y axis and x axis, अच्छा वाई एक्सिस से जिस पॉइंट पे मीट करती है वो पी दे रखा है, इसका मतलब, और जहां एक्स एक्सिस से मीट करती है उसे क्या दे रखा है, क्यू दे रखा है। तो ये हो गया आपका पी पॉइंट हो गया और ये क्यू हो गया। अब हमें ये पता है कि जो ये टू कॉमा माइनस फाइव है ये तो मिड पॉइंट है। अब पी पॉइंट और क्यू पॉइंट के बारे में आपको स्पेशलिटी पता है कि पी पॉइंट आपका कहाँ है, पी पॉइंट आपका लाई करता है वाई एक्सिस पे। अगर ये वाई एक्सिस पे है तो इसको आप क्या एज्यूम कर सकते हो, zero comma y, x coordinate zero होगा। ये आपको हिट करना चाहिए, जो पहली गलती जो बच्चों को नहीं करती है हिट, है ना। अब x क्या हो जाएगा, आ, क्यू का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, चूंकि वो एक्स एक्सिस पे तो वाई कोऑर्डिनेट जीरो होगा, तो x comma zero हो गया। इसका मतलब अब हम लोग फैक्ट लगा दें कि जो टू है और माइनस फाइव ये क्या है, मिड पॉइंट्स है। इसका मतलब two equals to x one plus x two by two हो जाएगा, और x one plus x two मतलब किसी को आप ले लीजिए एक्स वन वाई वन, ये एक्स वन वाई वन हो गया और इसे हम एक्स टू वाई टू कह दे रहे हैं, तो ये हो गया zero plus x by two. इसका मतलब यहां से जब x आप सॉल्व करोगे तो x क्या दिख रहा है आपको, x four दिख रहा है, आपका x आ गया है ना। इसका मतलब आपका q का कोऑर्डिनेट आ गया फोर कॉमा जीरो। अब रही बात y निकालने की, तो y one plus y two मतलब जो माइनस फाइव है, इसका कोऑर्डिनेट जो हो गया, m का जो कोऑर्डिनेट हो गया वो क्या हो जाएगा, y one plus y two by two, y one plus y two by two. That means y one आपका क्या दिख रहा है, y दिख रहा है, और वाई टू जीरो दिख रहा है अपॉइंट टू, तो y जो आ गया आपका ये माइनस का टेन आ गया, आपका एक्स वाई दोनों आ गया। देयरफॉर, देयरफॉर है ना, ये सब्जेक्टिव अप्रोच हम बता रहे हैं, ऑब्जेक्टिव तो आप तक निपटा दिए होते कट करके, है ना। जो p हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, जीरो कॉमा वाई था, इसका मतलब that equivalent to zero comma minus ten, और जो q हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका, x comma zero था, इसका मतलब ये फोर कॉमा जीरो हो गया, तो फोर कॉमा जीरो एंड आपका हो गया, अ, four comma zero and zero comma minus ten, that means D part is your correct answer. ठीक।